हेलो जुनूनियंस, क्या हालचाल, क्या हालचाल बच्चा लोग? आई होप सब लोग बढ़िया होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। तो मैं हूं आलोक चौबे, आपका दोस्त, आपका होस्ट और फिजिक्स मेंटोर। वेलकम करता हूं मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने इस प्यारे से चैनल PW Little Champ पर, और वहां पर भी कहां, इस Junoon Pro batch के अंदर, Junoon Pro for our little bro. तो हम लोग आ चुके हैं एक बार फिर से। और बच्चों आप लोगों को पता है हम लोगों ने अपना light chapter class 7 के अंदर जो है वो स्टार्ट किया था। लेक्चर नंबर 1 में हमने बहुत सारे पॉइंट डिस्कस किए, बहुत सारी चीजों को सीखा, और आज हम लोग फिर से आ गए हैं यानी इस लेक्चर नंबर 2 में, और बाकी बचे हमारे जो टॉपिक हैं इस चैप्टर से वो आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे, सीखेंगे और बेहतरीन तरीके से समझेंगे। पर प्यारे बच्चों आपको फोकस होके, कंसंट्रेट होके सारी चीजें समझना है एंड आंसर करना है। तो कर दें स्टार्ट। अगर आप लोग कहें तो स्टार्ट कर दें और नहीं कहेंगे तो भी स्टार्ट तो करना ही है। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं और बात करते हैं कि आज की इस प्यारी सी क्लास में मैं आप लोगों को क्या पढ़ाने वाला हूं। तो मैं आपको प्लेन एंड कर्व्ड मिरर के बारे में कुछ बातें बताऊंगा। प्लेन एंड कर्व मिरर, हाँ हाँ प्लेन एंड कर्व मिरर। फिर हम कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स लेंसेज यानी हम लेंसेज के बारे में बातचीत करेंगे। लेंस क्या होता है, कहां पर इस्तेमाल किया जाता है और क्या-क्या होते हैं यूजेस। और एक फिर लास्ट में बहुत प्यारा, बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन होगा, क्या होगा वो लास्ट में पता चलेगा। तो चलिए हम बात करते हैं प्लेन एंड कर्व मिरर की। और प्लेन मिरर की अगर हम बात करें तो हम पहले कर चुके हैं कि प्लेन मिरर एक ऐसा मिरर होता है जिसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस एकदम फ्लैट होता है, यानी plane mirror have a flat reflecting surface, flat reflecting surface. और इस मिरर का इस्तेमाल आप लोग रोज करते हैं, जब भी आप उठते हैं अपने आप को मिरर में देखते हैं और कहते हैं हाँ मैं बहुत बहुत ज्यादा सुंदर लग रहा हूं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब दूसरे मिरर की बात करते हैं, कर्व मिरर की। क्या होता है कर्व मिरर? कर्व मिरर बच्चों उसमें नाम में छुपा है, यानी एक ऐसा मिरर जो इसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस फ्लैट ना होके कर्व हो। यानी पहले हम डेफिनेशन लिख देते हैं एंड फिर आपको बताते हैं। A mirror, a mirror which have, a mirror which have curved reflecting surface, curved reflecting surface is known as curved mirror. अब भैया रिफ्लेक्टिंग सरफेस जिसकी कर्व हो, ये कहां पर देखा है? आपके घर में दुनिया भर के कर्व्ड मिरर हैं, शायद आप लोगों ने कभी गौर नहीं किया होगा। पर चम्मच, चम्मच कैसी होती है? ऐसे कर्व होती है। तो आप चम्मच के फ्रंट साइड में भी देखेंगे तो आपको अपना फेस दिखाई देगा, आप चम्मच को बैक करेंगे तो भी आपको आपका फेस दिखाई देगा। चम्मच हो गया, कटोरी हो गया, प्लेट हो गया, ये सभी क्या है? कर्व्ड मिरर की तरह काम करते हैं। अब इसमें अगर हम बात करें तो एक कर्व्ड मिरर आखिर बनता कैसे है? तो देखिए बच्चों, हम क्या करते हैं, एक हॉलो, एक हॉलो क्या लेते हैं, स्फीयर लेते हैं। ये अंदर से खोखला है, ये अंदर से एक खोखला है, हॉलो स्फीयर लेते हैं। या हम कहें, आपने अगर टेनिस की बॉल देखी होगी, क्या किसी ने टेनिस की बॉल देखी है? अरे देखी होगी यार, प्लास्टिक की बॉल देखी होगी। तो ये क्या है, एक हॉलो स्फीयर है, या हम कहें एक बॉल है। ये एक बॉल है। हमने क्या किया, इस बॉल को बीच में से कट कर दिया। हमने इस बॉल को बीच में से कट कर दिया। तो अब दोस्तों ये बॉल कैसी हो जाएगी, देखना जरा ध्यान से। इसको जब हम बीच में से कट करेंगे तो इसका एक हिस्सा ये रहा, दूसरा हिस्सा ये रहा, और अब क्या हो जाएगा, ये रहा इसका ये पार्ट, ये रहा इसका ये पार्ट। हमने जब इस बॉल को कट किया तो ये बॉल कुछ ऐसे दिखाई देगी, ये बॉल कुछ ऐसे दिखाई देगी। और ये क्या है, एक टू डी इमेज है, लेकिन बॉल को आप और जरा गौर से देखेंगे तो वो क्या होगी, ये कुछ ऐसे, यानी अंदर वाली सरफेस उसकी कैसी हो जाएगी, ऐसे, और बाहर की सरफेस ये हो जाएगी। आपकी बॉल कुछ ऐसे दिखाई देगी, अंदर से ऐसा और बाहर से ये दिखाई देगा, ठीक है। तो हम इसको और कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो हम इसको कुछ इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ऐसे और ऐसे। ये आपके दो सरफेसेस हो जाएंगे जब हम इस बॉल को कट करेंगे। तो अब बॉल को कट करेंगे तो बच्चों इसमें दो सरफेस हैं, एक तो है बाहर वाली सरफेस, ये क्या है, आउटर सरफेस है, ये एक आउटर सरफेस है, और अंदर होगा इसे हम कहेंगे इनर सरफेस, इनर सरफेस। अब जरा ध्यान से देखो इस मिरर की, ये क्या है, मिरर है, मतलब बॉल था, बॉल जैसा एक मिरर था जो कि हॉलो था, एक मिरर था जो कि हॉलो था, उसको बीच में से कट किया तो हमें दो पार्ट्स मिल गए, जिसमें एक आउटर सरफेस होगा, जिसमें एक इनर सरफेस होगा। और ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, जो light रे रिफ्लेक्ट करेगा, ये फ्लैट नहीं है, ये कैसा है, कर्व्ड है, इसीलिए हम इसे कहेंगे कर्व्ड मिरर। जैसे कि एक चम्मच, चम्मच में एक आगे का हिस्सा, एक पीछे का हिस्सा, कटोरी में एक आगे का हिस्सा, एक पीछे का हिस्सा, तो वो आपका कर्व्ड मिरर कहलाएगा। अब हम क्या कर सकते हैं, ये जो है, ये वाला जो पार्ट है आपका, दोनों ही पार्ट क्या है, ट्रांसपेरेंट है। ये क्या है, ये ट्रांसपेरेंट है, यानी बाहर से भी ट्रांसपेरेंट है, अंदर से भी ट्रांसपेरेंट है। तो अगर हम क्या करें, एक वाले किसी हिस्से को, या तो आउटर सरफेस को या इनर सरफेस को हम पॉलिश कर दें, यानी पेंट कर दें, तो एक सरफेस हमारी पेंटेड हो जाएगी, दूसरी सरफेस हमारी ऐसे ही रहेगी, ठीक है। तो देखिए हमने क्या किया, ये हमारे पास मिरर था, हमने क्या किया, एक बार इस बाहरी वाली सरफेस को, आउटर सरफेस को हमने पॉलिश कर दिया, तो आउटर सरफेस हमारी पॉलिश हो गई, पॉलिश सरफेस हो गई, और जो अंदर वाली हमारी बचेगी ये क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारी रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ये हमारी रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो जाएगी बच्चों।
इसके अलावा एक दूसरा कंडीशन क्या हो सकता था कि हमने क्या किया, अंदर वाली सरफेस को पॉलिश कर दिया। हमने अंदर वाली सरफेस को पॉलिश कर दिया तो जो हमारा बाहर वाला सरफेस है, ये अंदर वाली पॉलिश सरफेस हो गई, जो बाहर वाला है ये हमारा हो जाएगा रिफ्लेक्टिंग सरफेस। तो दो पॉसिबल केसेस हैं जो कि हम कर सकते हैं। हमने एक हॉलो स्फीयर लिया, बीच में से कट किया, बीच में से कट किया तो वो कुछ ऐसा दिखने लगा। अब ये जो हमारा एक पार्ट है, हम इसमें दो चीजें कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं, या तो हम इस बाहरी सरफेस को बाहरी सरफेस को पॉलिश कर दें, अंदर वाला आपका रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो जाएगा, यानी फर्स्ट कंडीशन। या हम अंदर वाली सरफेस को पॉलिश कर दें, बाहरी सरफेस हमारा रिफ्लेक्टिंग हो जाएगा, यानी सेकंड कंडीशन। अब जरा हम ध्यान से देखें तो चाहे आप केस वन की बात करें या केस टू की बात करें, यहां पर जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो क्या है, कर्व्ड है। यहां पर भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व्ड है और यहां पर भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व्ड है। तो एक ऐसा मिरर जिसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व्ड होती है उसे कहा जाता है curve mirror. And the most common example of a curve mirror is a spherical mirror. Spherical mirror ये एक स्फीयर है जिससे हमने कट करके इसको बनाया है, तो ये आपके कर्व्ड मिरर होते हैं, ठीक है। तो मोस्ट कॉमन एग्जांपल जो होगा आपका स्फेरिकल मिरर का, क्या मोस्ट कॉमन एग्जांपल जो होगा आपका कर्व्ड मिरर का, वो होगा स्फेरिकल मिरर। क्लियर है, समझ में आपको आ गया होगा। अच्छा, अब ये जो कर्व्ड मिरर है इसके दो टाइप्स होते हैं, क्योंकि जब हमने इसको कट किया तो एक बार जब बाहरी सरफेस को पॉलिश करेंगे तो अंदर वाला रिफ्लेक्टिंग होगा, एक बार अंदर वाले को पॉलिश करेंगे तो बाहर वाला रिफ्लेक्टिंग होगा। यानी दो पॉसिबल केसेस हैं और इससे हमें दो नए मिरर्स मिलते हैं जिन्हें हम कहते हैं कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर, जिसे हम कहते हैं कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर। अब कॉनकेव मिरर क्या है बच्चों? तो कॉनकेव मिरर यानी एक ऐसा मिरर जिसमें आउटर सरफेस पॉलिश्ड हो, जिसमें बाहरी सरफेस पॉलिश्ड हो। ये क्या है आपका पॉलिश्ड सरफेस। एक ऐसा मिरर जिसमें बाहरी या आउटर सरफेस पॉलिश्ड हो, आउटर सरफेस पॉलिश्ड हो एंड, एंड आपका जो इनर सरफेस हो वह कैसा हो, रिफ्लेक्टिंग हो। ये पॉलिश सरफेस है और ये आपका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, यानी ये वाला अंदर वाला जो सरफेस है ये क्या करेगा, जब इस पर light रे आकर इंसिडेंट होगी तो ये उस light रे को रिफ्लेक्ट करेगा। जब इस पर light रे आकर इंसिडेंट होगी तो ये उस light रे को रिफ्लेक्ट कर देगा, ये उस light रे को रिफ्लेक्ट कर देगा। तो ये क्या हो जाएगा आपका रिफ्लेक्टेड रे हो जाएगा। ये क्या है, इंसिडेंट रे है, ये आपका इंसिडेंट रे है जो कि आ रहा है किसी light सोर्स से आके इस मिरर से टकरा रहा है और ये मिरर क्या करेगा, इस इंसिडेंट रे को रिफ्लेक्ट कर देगा, इस इंसिडेंट रे को रिफ्लेक्ट कर देगा। तो इसे हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड रे।
तो कॉन्केव मिरर, स्फेरिकल मिरर के दो टाइप होते हैं, जिनमें से एक होता है कॉन्केव मिरर। अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन कहती है if the reflecting surface of a spherical mirror is curved inward, यानी रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की ओर हो, रिफ्लेक्टिंग सरफेस कहां हो, अंदर की ओर, रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की ओर हो and away from the light source, then it is called a concave mirror. Away from the light source का मतलब क्या है, यहां पर एक कैंडल रखी हुई है, यहां पर बच्चों एक कैंडल रखी हुई है, यहां पर ये एक कैंडल है और इस कैंडल के सामने अगर हम एक कॉन्केव मिरर रखते हैं, इस कैंडल के सामने हम कॉन्केव मिरर रखते हैं तो देखिए कॉन्केव मिरर में क्या होता है, जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो इनवर्ड है और रिफ्लेक्टिंग सरफेस ऐसा लग रहा है ना कि इस light सोर्स से दूर जा रहा है, इस light सोर्स से दूर जा रहा है, ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है light सोर्स से दूर जा रहा है, तो इसलिए इसे कहा जाता है कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मिरर, ठीक है। अब अगर हम बात करें एक दूसरे टाइप के स्फेरिकल मिरर की, तो जिसमें जो अंदर वाली सरफेस होती है यानी जो इनर सरफेस होती है उसे क्या किया जाता है, पॉलिश्ड किया जाता है। तो एक ऐसा मिरर जिसमें अंदर वाली सरफेस पॉलिश्ड हो, अंदर, अंदर वाली सरफेस पॉलिश्ड हो एंड जो बाहर वाली सरफेस हो वो वर्क करे एज अ रिफ्लेक्टिंग सरफेस। एक ऐसा मिरर जिसमें बाहर वाली सरफेस एक रिफ्लेक्टिंग मिरर की तरह वर्क करे उसे कहा जाता है कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर जो कि light सोर्स के पास होता है, light सोर्स के पास होता है। इसका मतलब क्या है, देखिए दोस्तों, यहां पर हमारे पास एक, हमारे पास कैंडल है, ये हमारे पास कैंडल है और इस कैंडल के सामने एक हम कॉन्वेक्स मिरर रखते हैं, कॉन्वेक्स मिरर जिसमें इनर सरफेस पॉलिश्ड होती है, इनर सरफेस यानी अंदर वाला हिस्सा पॉलिश्ड है एंड बाहर वाला हिस्सा क्या है, रिफ्लेक्टिंग है। तो ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। अब देखिए आपको दिख रहा है कि ये एक light सोर्स है और ये जो कॉन्वेक्स मिरर है इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस इसके पास आ रहा है, इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस light सोर्स के पास आ रहा है, light सोर्स के पास आ रहा है इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस, तो इसे हम कहेंगे कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर समझ में आया? हमारे पास एक स्फेरिकल मिरर था, एक स्फीयर था, बीच में से हमने कट किया, दो सेक्शन बने। दो सेक्शन में हम क्या कर सकते हैं, उन दो सेक्शन में या तो हम अंदर वाली सरफेस को पॉलिश कर सकते हैं, बाहर वाली को रिफ्लेक्टिंग छोड़ सकते हैं, या बाहर वाली को पॉलिश करके अंदर वाली को रिफ्लेक्टिंग हम छोड़ सकते हैं। ठीक है बच्चों, प्यारे बच्चों, तो आपको सिंपल सा समझना है, आपके पास चम्मच है, आप चम्मच के बाहरी वाले हिस्से को पॉलिश कर देंगे तो अंदर वाले हिस्से से light रिफ्लेक्ट होगी, उसे हम कहेंगे कॉन्केव मिरर। और अगर आप अंदर वाले हिस्से को पॉलिश कर देंगे तो बाहर वाले हिस्से से light रिफ्लेक्ट होगी, उसे हम कहेंगे कॉन्वेक्स मिरर। और दो ही टाइप होते हैं इस स्फेरिकल मिरर के। समझ में आपको आ गया होगा।
If the reflecting surface of a spherical mirror is curved outward and towards the light source, then it is a convex mirror. वो हो गया आपका कॉन्वेक्स मिरर, ये हो गया आपका कॉन्केव मिरर। अब रियल एंड वर्चुअल इमेज क्या होता है बच्चों? तो एक ऐसी इमेज जिसे स्क्रीन पर प्रेजेंट किया जा सके, जो आपने देखा होगा पर्दों पर पिक्चरें चलती हैं तो वहां पर क्या होता है, स्क्रीन पर हम इमेज को प्रेजेंट कर रहे हैं, तो एक ऐसी इमेज जो कि स्क्रीन पर प्रेजेंट हो जाए उसे कहा जाता है real image. An image formed on a screen is called a real image. वहीं अगर हम बात करें कि प्लेन मिरर से जो इमेज बनती है, यानी मिरर के सामने हम खड़े हो गए, हमारी इमेज जो बन रही है उस इमेज को हम स्क्रीन पर प्रेजेंट नहीं कर सकते हैं, तो एक ऐसी इमेज जो कि स्क्रीन पर प्रेजेंट नहीं होती है उसे कहा जाता है virtual image. A image which cannot be obtained on a screen is called a virtual image. तो ये बहुत एक सिंपल सा आपको बेसिक सा इंट्रोडक्शन दिया गया है। अब जैसे जैसे आप हायर क्लासेस में आते जाएंगे आपको ये सारे चीजें, ये सारे टॉपिक्स डिटेल में पढ़ाए जाने लगेंगे विथ रे डायग्राम, यानी डायग्राम बना के आपको दिखाया जाएगा कि कब कहां पर ऑब्जेक्ट होता है तो किस टाइप की इमेज का फॉर्मेशन होता है। अब चलिए हम बात करते हैं कि कॉन्केव मिरर जो है जिसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस इनवर्ड होती है उससे बनने वाले इमेजेस की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में। तो बच्चों कॉन्केव मिरर से जो इमेज बनती है वो इमेज रियल भी हो सकती है, वर्चुअल भी हो सकती है, वो इरेक्ट भी हो सकती है, वो इन्वर्टेड भी हो सकती है। The image formed by concave mirror can be smaller or larger in size than the object and the image may also be real and virtual. Real मतलब स्क्रीन पर प्रेजेंट कर लीजिए, वर्चुअल मतलब स्क्रीन पर प्रेजेंट नहीं होगी, ठीक है। अब ये डिपेंड करता है कि कब रियल इमेज बनेगा, कब वर्चुअल इमेज बनेगा, तो वो डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है वो मिरर से कितना है। Object distance from the mirror, object distance from the mirror. आप मिरर से ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है उसको वेरी करते जाइए, चेंज करते जाइए, आपको जो इमेज बनेगी वो अलग-अलग नेचर की बनेगी, अलग-अलग नेचर की बनेगी। और ये जब आप लोग क्लास टेंथ में आएंगे तो वहां पर आपका एक चैप्टर है light रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, जहां पर डिटेल में आपको बताया जाएगा कि किस पॉइंट पर ऑब्जेक्ट को रखने पर उसकी इमेज कहां पर बनेगी, कैसी होगी, रियल वर्चुअल होगी, इरेक्ट या इन्वर्टेड होगी, ये सारी चीजें आपको पता चलेंगी। फिलहाल तो ये बातें आपको बस ध्यान रखना है कि कॉन्केव मिरर से जो इमेज बनती है वो बड़ी भी हो सकती है और छोटी भी हो सकती है ऑब्जेक्ट से। इसके अलावा जो इमेज बन रही है वो रियल एंड वर्चुअल भी हो सकती है। अब बात करें कि कॉन्केव मिरर का इस्तेमाल कहां पर करते हैं, तो बच्चों देखो, डेंटिस्ट के यहां जब जाते हैं हमारे दांतों में कैविटी हो जाती है, तो उस कैविटी को चेक करने के लिए डेंटिस्ट को क्या चाहिए, एक ऐसा मिरर चाहिए जो हमारी कैविटी को इनलार्ज कर दे, यानी उसकी बड़ी इमेज बनाए, क्योंकि दांत वैसे ही हमारे छोटे-छोटे हैं, कैविटी और ज्यादा छोटे, तो वो कैविटी हमें दिखेगी कैसे? अगर वो डॉक्टर के पास एक ऐसा मिरर हो जो कि उस कैविटी को बड़ा कर दे तो डॉक्टर को आसानी होगी देखने में और वो ट्रीटमेंट कर सकता है।
वहां पर कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल किया जाता है। Concave mirror are used for many purpose. You might have seen doctors using concave mirror for examining eye, ear and nose and throat. अब ये कॉनकेव मिरर क्या करता है, इमेज को बड़ा कर देता है, यानी आपका जो ऑब्जेक्ट होगा जितना छोटा उसको कहीं ज्यादा इनलार्ज कर देगा। जैसे ये आपका एक ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट के सामने हमने क्या रख दिया है, एक कॉनकेव मिरर। इस ऑब्जेक्ट के सामने हमने एक कॉनकेव मिरर रख दिया, तो ये कॉनकेव मिरर क्या करेगा, इस ऑब्जेक्ट की इमेज को बड़ा कर देगा। ये कॉनकेव मिरर इस ऑब्जेक्ट की इमेज को बड़ा कर देगा और ये इमेज कैसी हो जाएगी, तो ये ऑब्जेक्ट की जो इमेज है अब ये आपको बड़ी दिखने लगेगी। ये ऑब्जेक्ट की इमेज जो है वो अब आपको बड़ी दिखने लगेगी। कैसी बच्चों, एकदम बड़ी दिखने लगेगी। क्लियर है, समझ में आप लोगों को आ गया। तो ये ऑब्जेक्ट था आपका, ये ऑब्जेक्ट छोटा था, यानी साइज आपका क्या है, स्मॉलर है। यहां पर साइज कैसा हो गया है, लार्जर हो गया है। तो डेंटिस्ट इस्तेमाल करते हैं इस कॉनकेव मिरर का। अब बात करते हैं नेक्स्ट टाइप के मिरर की, जो कि है आपका कॉन्वेक्स मिरर। और कॉन्वेक्स मिरर में क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस आउटवर्ड होती है और इसी वजह से उससे जो इमेज बनती है वो कैसी होती है, ऑलवेज अपराइट होती है। अपराइट का मतलब अप का अप, डाउन का डाउन। इसका मतलब अगर ऑब्जेक्ट आपका ऐसे है, ऑब्जेक्ट अगर आपका ऐसे है जिसमें एरो ऊपर है, तो जो इमेज फॉर्म होगी उस इमेज में भी एरो ऊपर ही होगा। जो इमेज फॉर्म होगी उस इमेज में एरो ऊपर ही होगा। इस टाइप का फॉर्मेशन होता है कॉन्वेक्स मिरर से। और कॉन्वेक्स मिरर क्या करता है बच्चों, देखिए कॉन्वेक्स मिरर में जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो आउटवर्ड होती है। ये आपकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ठीक है। अब रिफ्लेक्टिंग सरफेस आउटवर्ड होने की वजह से इसको मिलता है एक एडवांटेज, और वो एडवांटेज ये है कि ये एक लार्जर एरिया को कवर करता है। ये एक लार्जर एरिया को कवर करता है, यानी जरा ध्यान से अगर हम देखेंगे तो इतने सारा, इतने एरिया को ये कवर कर देगा। इतने एरिया में अगर कोई ऑब्जेक्ट होगा तो उस ऑब्जेक्ट के इमेज का ये फॉर्मेशन करेगा। यानी convex mirror covers a larger area, और उस लार्जर एरिया के इमेज को वो बना देता है छोटी सी जगह में। इसी वजह से हमारे जो व्हीकल्स होते हैं उसमें जो रियर व्यू मिरर होता है, जो कि हमें पीछे का ट्रैफिक दिखाता है, उस मिरर में इस्तेमाल किया जाता है इस कॉन्वेक्स मिरर का, ताकि वो छोटी सी जगह में हमारे पीछे बहुत बड़े ट्रैफिक को दिखा सके और हम उसके अकॉर्डिंग अपना व्हीकल चला सकें खुद को बचाते हुए। ठीक है, तो कौन, ये वैक्स है, ये आपका कॉन्वेक्स मिरर क्या है दोस्तों, ये आपका कॉन्वेक्स मिरर है। Convex mirror are used as side mirror in automobiles to help the driver to see the traffic behind them. Okay, समझ में आया कॉन्वेक्स मिरर और कॉन्वेक्स मिरर से बनने वाले इमेजेस के बारे में। ये भी डिटेल में आप पढ़ेंगे जब आप क्लास टेंथ में जाएंगे। अब हम बात करते हैं लेंसेज की। कॉन्वेक्स या कॉनकेव मिरर में क्या है, सिर्फ एक ही सरफेस है।
कॉनकेव या कॉन्वेक्स मिरर में सिर्फ एक सरफेस है, बट लेंस में क्या होता है बच्चों, लेंस में दो सरफेसेस होती हैं। लेंस हैव टू सरफेसेस। और लेंस क्या है? लेंस एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है जिसमें दो सरफेसेस होती हैं। लेंस एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है जिसमें दो सरफेसेस होती हैं और light उस लेंस को क्रॉस कर सकती है। बट एक मैंडेटरी कंडीशन ये होती है कि उस लेंस में एटलीस्ट एक सरफेस स्फेरिकल होना चाहिए। तो lens is a transparent medium in which light can pass easily, but one of the two surfaces must be, क्या होना चाहिए, वो आपका होना चाहिए बच्चों स्फेरिकल। तो ये आपके डिफरेंट लेंसेज हो जाते हैं। Lens is a transparent medium bounded by two surfaces in which at least one surface should be spherical. जैसे यहां पर देखिए दोनों स्फेरिकल हैं, दोनों स्फेरिकल, एक स्फेरिकल, एक स्फेरिकल, यानी यहां पर दो सरफेसेस मिलकर लेंस बना रहे हैं जो कि ट्रांसपेरेंट है। अब लेंसेज का इस्तेमाल किया जाता है आपका टेलीस्कोप में, माइक्रोस्कोप में, आप जो चश्मे पहनते हैं, आप जो चश्मे पहनते हैं, स्पेक्टिकल्स पहनते हैं, उसमें लेंस हमारी आंखों के अंदर भी एक क्रिस्टलिन लेंस होता है, जेली लाइक होता है। अब क्या होता है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाए, खराबी आ जाए, तो उसको ठीक करने के लिए हम चश्मे पहनते हैं और चश्मा भी क्या होता है, लेंस होता है, ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है जिसमें दो सरफेसेस होती हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, lens are widely used in spectacles, telescope and microscope. Notice that the lenses are transparent and light can pass through them. Light इनमें से आसानी से पास हो सकती है, light इनमें आसानी से पास हो सकती है। क्लियर है? और ये लेंसेज का इस्तेमाल किया जाता है हमारी आंखों में होने वाली बीमारियों को ठीक करने के लिए, क्योंकि आपने सुना होगा जब उम्र बढ़ती है, या आजकल तो आपने देखा होगा जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उनको ही चीजें दिखाई नहीं देती हैं, किसी को पास की चीजें नहीं दिखाई देती हैं, किसी को दूर की चीजें दिखाई नहीं देती हैं, तो वो डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर को कंसल्ट करते हैं, तो डॉक्टर उन्हें स्पेक्टिकल्स देते हैं, चश्मे देते हैं, जिनकी वजह से उनकी आंखों में होने वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और वो अब चीजों को आसानी से देख पाते हैं। अब अगर हम बात करें लेंसेज की, तो लेंसेज भी दो टाइप के होते हैं। यहां पर दिख रहे हैं दो टाइप। तो लेंसेज दो टाइप के होते हैं बच्चों, एक होता है कॉन्वेक्स लेंस और एक होता है कॉनकेव लेंस। अब convex lens and concave lens आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सा कॉन्वेक्स है कौन सा कॉनकेव, तो आप उसको टच करके बता सकते हैं। आप लेंस को टच कीजिए और वो एंड्स पर, यानी दोनों ही एंड पर वो कैसा हो, थिन हो, और सेंटर में वो कैसा हो, थिक हो। यानी एक ऐसा लेंस जिसमें हम हाथ फेर रहे हैं, उसे हम टच कर रहे हैं, तो वो किनारों पर पतला और बीच में सेंटर में अगर चौड़ा लगता है तो उसे हम कहेंगे कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस जिसमें क्या होता है बच्चों, वो देखिए मैं आपको बना के बताता हूं कॉन्वेक्स लेंस आपको कैसा देखने को मिलेगा।
ये देखिए बीच में कैसा है, बीच में चौड़ा है, बीच में ये थिक है, ये बीच में थिक है। एंड एंड्स पर अगर हम बात करें, एंड्स पर ये क्या है, एकदम पतला है, किनारों पर ये पतला होता है, बीच में चौड़ा होता है, तो इसे हम कहते हैं convex lens. Those lens which feel thicker in the middle than at the edges are convex lens. And एक ऐसा लेंस जो कि एंड्स पर यानी किनारों पर कैसा हो बच्चों, किनारों पर वो मोटा हो, थिक हो, और बीच में वो बीच में कैसा हो, पतला हो, तो उस लेंस को कहा जाता है concave lens. Those which feel thinner in the middle than at the edges are concave lens. तो ये आपका कॉनकेव लेंस हो गया। अगर इसे आपको बता-, बनाना है तो आप ऐसे एक कर्व करिए, ऐसे कीजिए और इन दोनों को मिला दीजिए, तो ये आपका हो जाएगा कॉनकेव लेंस, जो कि आपके एजेस पर कैसा है, ये मोटा है, यहां पर थिक है, और सेंटर में कैसा है, तो सेंटर में ये थिन है। तो ये आपका हो जाएगा कॉनकेव लेंस। और इसका अलग बीमारी में इस्तेमाल करते हैं, इसका अलग, यानी जब आपको पास का नहीं दिख रहा है तो आपको अलग लेंस यूज होगा, जब दूर का नहीं दिख रहा है तो अलग लेंस यूज होगा। आप क्लास टेंथ में जाएंगे तो वहां पर आपको पढ़ाया जाएगा। दो बीमारियां होती हैं, हाइपरमेट्रोपिया और मायोपिया, और एक और होती है प्रेसबायोपिया, जिसमें अलग-अलग लेंसेज का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, अभी आपको लेंस समझ में आ गया। अब लेंस में भी क्या होता है, एक लेंस कन्वर्जिंग होता है, एक डाइवर्जिंग होता है। जैसा आपका जो कॉन्वेक्स लेंस होता है बच्चों, वो क्या करता है, उस पर इंसिडेंट होने वाली सारी light को वो एक जगह पर ले जाके मिला देता है। जैसे आप यहां पर देखेंगे जरा ध्यान से, तो यहां पर बहुत सारी light रे आकर इंसिडेंट हो रही हैं इस कॉन्वेक्स लेंस पर। ये कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, इन सारी light रेज को जो कि दूर दूर फैली फैली हुई थी, सारी light रेज जो फैली हुई थी, इन सभी को पकड़ के पास में लाता है और एक सिंगल पॉइंट पर लाकर मिला देता है। इन सभी को एक सिंगल पॉइंट पर लाके मिला देता है यहां पर। और बच्चों ये जो कॉन्वेक्स लेंस है यही मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह इस्तेमाल किया जाता है, यही मैग्नीफाइंग, मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह इसका यूज किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा मैग्नीफाइंग ग्लास, जिससे आप क्या करें, एक पेपर के ऊपर रखें और सारी सनलाइट को क्या करें, सनलाइट जो भी आ रही है आप उसको क्या करते हैं, उस मैग्नीफाइंग लेंस को एडजस्ट करते हैं तो पेपर जलने लगता है, क्योंकि वो क्या करता है, वो मैग्नीफाइंग लेंस या हम कहें वो कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, सारे सनलाइट को कंजर्व करके एक सिंगल पॉइंट पर कॉन्सेंट्रेट कर देता है, यानी सारी एनर्जी एक सिंगल पॉइंट पर आ जाती है, जिस वजह से वो पेपर बर्न होने लगता है। यानी a convex lens converge bend inward the light generally falling on it, therefore it is called a converging lens. सारी light को पकड़ के एक सिंगल जगह पर ले जाना।
वहीं दूसरी हाथ पर अगर हम बात करें कॉन्केव लेंस की, तो वो क्या करता है, जब उस पर light रे जाकर टकराती है तो वो फैल जाती हैं। कॉन्केव में टकराने के बाद एक जगह चली जाती हैं, कॉन्वेक्स में टकराने के बाद फैल जाती हैं। तो आपका जो कॉन्केव लेंस होता है वो क्या करता है, उस पर इंसिडेंट होने वाली light रेज को वो फैला देता है। ये light रे आई और इससे पास होने के बाद ये फैल जाती है अलग-अलग डायरेक्शन में। तो ये होता है आपका diverging lens. In the other hand concave lens diverge, bend outward the light and is called a diverging lens. Concave हो गया आपका कन्वर्जिंग, कॉन्वेक्स हो गया आप, कॉन्वेक्स हो गया कन्वर्जिंग एंड कॉन्केव हो गया आपका डाइवर्जिंग। कॉन्वेक्स होता है कन्वर्जिंग, कॉन्केव होता है डाइवर्जिंग। तो ये आपके लेंसेज होते हैं, ठीक है, दो लेंस पढ़ लिया। अब एक सिंपल सा क्वेश्चन आता है कि जो सनलाइट है बच्चों वो व्हाइट कलर की होती है या कलर्ड होती है। तो इसका बहुत सिंपल सा आंसर है, आपने रेनबो देखा होगा। रेनबो में आपको सेवन कलर्स दिखाई देते हैं, यानी जब कभी बारिश होती है तो बारिश के बाद हमें आसमान में एक बहुत ही प्यारा सा ब्यूटीफुल सा नजारा देखने को मिलता है जिसे हम रेनबो कहते हैं। ये रहा रेनबो। अब रेनबो में अगर आप जरा ध्यान से देखेंगे, रेनबो में आप जरा ध्यान से देखेंगे तो आपको एक कलर नहीं दिखाई देते हैं, आपको मल्टीपल कलर्स दिखाई देते हैं। और अगर उन्हें हम सेग्रीगेट करें तो हमें टोटल सेवन कलर्स दिखाई देते हैं, टोटल सेवन कलर्स दिखाई देते हैं। इसके अलावा आप क्या करें, एक प्रिज्म है, एक प्रिज्म है, जब इस प्रिज्म में से व्हाइट light एंटर करती है दोस्तों, इस प्रिज्म में से व्हाइट light एंटर करती है तो वो व्हाइट light जब इस प्रिज्म के बाहर निकलती है तो वो व्हाइट light अपने सेवन कंस्टिट्यूएंट कलर में टूट जाती है। वो white light seven constituent colour में टूट जाती है और इस प्रोसेस को कहा जाता है dispersion of light. Dispersion of light यानी व्हाइट light का, व्हाइट light का अपने सेवन कलर्स में टूटना कहलाता है डिस्पर्जन ऑफ light. ये होता है। इसके अलावा आप क्या करना है, आप एक डिस्क होती है, यानी आप क्या कीजिए, एक गोल डिस्क लीजिए, आपको एक गोल डिस्क लेना है, इस पर आप seven colours red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet, ये सारे कलर इस पर मिक्स कर दीजिए। यानी आप क्या करना है, आपको थोड़ा सा येलो कलर यूज करना है, आपको थोड़ा सा रेड कलर यूज करना है, आपको थोड़ा सा ग्रीन कलर यूज करना है, आपको थोड़ा सा ब्लू कलर यूज करना है, आपको थोड़ा सा वॉयलेट कलर यूज करना है, ठीक है, फिर आपको थोड़ा सा ऑरेंज कलर यूज करना है, और फिर आपको थोड़ा सा यूज करना है आपको इंडिगो कलर यूज करना है। ये सारे कलर आप यूज कीजिए, इस डिस्क पर ये सारे कलर लगाइए और आप इस डिस्क को गोल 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 बहुत तेजी से घुमाएंगे ना तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही कलर दिखाई देगा। आपको लगेगा ये डिस्क सिर्फ और सिर्फ व्हाइट कलर की है, व्हाइट कलर की है। तो ये जो रेनबो है जिसमें सेवन कलर्स हैं, इस प्रिज्म में से जब व्हाइट light एंटर कर रही है तो वो सेवन कलर्स में टूट जा रही है। अब जब आप इस डिस्क को घुमा रहे हैं तो ये सात कलर हैं, फिर भी व्हाइट कलर के दिखाई दे रहे हैं। तो ये सारे एक्सपेरिमेंट हमको बताते हैं कि व्हाइट light जो होता है वो सेवन कलर से मिलके बना होता है। व्हाइट light 7 कलर से मिलके बना होता है और वो सेवन कलर्स होते हैं आपके red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. और अगर इन्हें याद रखना है तो आपको एक कोड याद रखना पड़ेगा, विबग्योर, विबग्योर, जिसमें आपका violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये सेवन कलर्स होते हैं जिससे मिलकर आपका व्हाइट जो कलर होता है वो बना होता है या व्हाइट light बना होता है। ठीक है, ये रेनबो होता है। इसके अलावा बच्चों आपने डिस्क देखा होगा, सीडी देखा होगा, जो पहले आती थी, सीडी लगाया और उसमें मूवी देखने लगे। उस सीडी को आप ऐसे रोटेट करेंगे तो आपको इस टाइप का पैटर्न देखने को मिलता है, सेवन कलर्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, इसके अलावा आप लोगों ने देखा होगा वही जो मैंने प्रिज्म को बताया, आप लोगों ने देखा होगा। अब इन सारे एक्सपेरिमेंट को देखें, यानी on the basis of these experiment we could say that the sunlight is a mixture of different colours, या हम कहें सेवन कलर्स। कौन कौन से? विबग्योर, विबग्योर, इन सेवन कलर से मिलकर आपका व्हाइट light बना होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो ये आपका इसी के साथ आपका जो light chapter है वो भी हो गया है। एंड अब आपको प्रैक्टिस के लिए दो क्वेश्चन, आपको इन क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं कमेंट बॉक्स में। Which of the following can be used as a real image? Which of the following can be used to form a real image? इनमें से किसका इस्तेमाल करते हैं रियल इमेज के फॉर्मेशन के लिए, किसका इस्तेमाल करते हैं? ठीक है, next, which of the following is used as a side view mirror? यानी व्हीकल में साइड व्यू मिरर में किसका इस्तेमाल किया जाता है, किसका इस्तेमाल किया जाता है? Plane mirror, concave mirror, convex mirror या कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने जुनूनियंस, Junoon Pro, हमारे लिटिल ब्रोस, तो इसके साथ हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है आपका light कंप्लीट कर लिया हम लोगों ने। दो लेक्चर में बहुत कम टाइम लिया आपका और इसमें बहुत सारी चीजें सिखा दी। तो अब मिलेंगे आपसे बहुत जल्द अगले चैप्टर में, तब तक पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए और वो सारे काम करिए जिसमें आपको मजा आए। Tata, bye bye and thank you.